घर को हर मुसीबत से बचाती है तुलसी। इसे लगाने से पहले जरूर जान लें ये बातें। प्यारे दोस्तों, बहुत पहले से ही घरों में तुलसी का पौधा लगाने और उसको हर रोज जल चढ़ाने की परंपरा चली आ रही है। शास्त्रों में तुलसी के पौधे को लक्ष्मी का रूप बताया गया है, यानी जहाँ पर तुलसी होती है वहाँ पर माँ लक्ष्मी का वास होता है। यह एक अद्भुत औषधीय पौधा है। तुलसी का पौधा घर में लगाने से नेगेटिव एनर्जी खत्म होती है और पॉजिटिव एनर्जी बढ़ती है। तुलसी का पौधा घर में आने वाली विपत्ति को रोकने के साथ साथ रोगों के नाश के लिए भी एक अच्छा उपाय है। साथ ही यह परिवार की आर्थिक स्थिति के लिए भी शुभ माना जाता है। तुलसी का पौधा घर में होने से मन को शांति और प्रसन्नता मिलती है। आइए जानते हैं तुलसी को घर में लगाने से आपको क्या लाभ मिल सकता है। घर में तुलसी लगाने के लाभ। वास्तु के अनुसार घर में तुलसी के पौधे के लिए उत्तर, उत्तर पूर्व या उत्तर दिशा या पूर्व दिशा का चुनाव करना चाहिए। इन दिशाओं में तुलसी का पौधा लगाना घर में सकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है। इसके अलावा आप ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा में भी तुलसी का पौधा लगा सकते हैं। वहीं वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की दक्षिण दिशा में तुलसी का पौधा नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने से यह आपको फायदा देने के बजाय नुकसान भी पहुंचा सकता है। कुछ ऐसे खास दिन होते हैं जब तुलसी को जल नहीं चढ़ाना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार प्रत्येक रविवार, एकादशी और सूर्य व चंद्र ग्रहण के दिन तुलसी को जल नहीं चढ़ाया जाता, ना ही इसे छुआ जाता है। साथ ही इन दिनों में और सूर्य छिपने के बाद तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। ऐसा करने से वास्तु दोष लगता है। साथ ही जो व्यक्ति रविवार के दिन तुलसी के पौधे में कच्चा दूध डालता है और रविवार को छोड़कर प्रतिदिन शाम को तुलसी के सामने घी का दीपक जलाता है, उसके घर में सदा लक्ष्मी जी का वास रहता है। प्यारे दोस्तों, घर में कभी भी सूखा तुलसी का पौधा नहीं रखना चाहिए, यह अशुभ माना जाता है। ऐसे पौधे को कुएं या किसी पवित्र स्थान पर बहा देना चाहिए और नया पौधा लगा देना चाहिए। भगवान विष्णु की पूजा में सिरस, धतूरा, कुरैया, सेमल, अकोवा और अमलतास के फूलों का इस्तेमाल नहीं किया जाता। साथ ही जो लोग रोली का टीका लगाने के बाद चावल भी चढ़ाते हुए जान ले कि भगवान विष्णु की पूजा में अक्षत यानी चावल का इस्तेमाल नहीं किया जाता। इसके बजाय विष्णु पूजा में तुलसी और आंवले का इस्तेमाल किया जाता है। इनसे भगवान प्रसन्न होते हैं। तुलसी को रसोई के पास भी रख सकते हैं। ऐसा करने से घर की पारिवारिक कलह खत्म हो जाती है। मान्यता है कि अगर आपके घर में वास्तु दोष है तो इसे दूर करने के लिए तुलसी के पौधे को अग्निकोण यानी कि दक्षिण पूर्व से लेकर उत्तर पश्चिम तक के किसी भी खाली जगह पर लगा सकते हैं। अगर इन जगहों में खाली जगह न हो तो गमले में इसे लगा सकते हैं। तुलसी के पौधे को पूर्व दिशा की खिड़की के पास रखने से यदि बच्चे जिद्दी हो तो उनका जिद्दीपना दूर हो जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर लड़की की शादी में देरी हो रही हो तो तुलसी को आप अग्निकोण में रखकर लड़की को कहे कि वो रोज इसमें जल अर्पण करे और उसकी पूजा करे तो उसकी शादी जल्दी हो जाती है। अगर आपका बिजनेस ना चल रहा हो तो तुलसी को दक्षिण पश्चिम कोने में रखें और हर शुक्रवार को सुबह कच्चा दूध अर्पण करें और मिठाई का भोग लगाएं।
किसी सुहागिन स्त्री को मीठी चीज़ भी आप दे, बिजनेस सही चलने लगेगा। तुलसी का पौधा ऐसा है जो आपको मुसीबत के बारे में पहले से ही सतर्क कर देता है। इस बारे में धर्म ग्रंथों में बताया गया है कि पुराणों और शास्त्रों में बताया गया है कि जिस घर पर कोई मुसीबत आने वाली होती है तो उस घर में सबसे पहले लक्ष्मी यानी कि तुलसी जी का पौधा सूख जाता है, क्योंकि दरिद्रता, अशांति या क्लेश जहाँ भी होता है वहाँ लक्ष्मी जी का वास नहीं होता। तुलसी के बारे में हिंदू धर्म में शास्त्रों में बहुत कुछ बताया गया है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी को जन्म से मृत्यु तक काम आने वाला पौधा माना गया है। मामूली सा दिखने वाला यह तुलसी का पौधा घर के सभी दोषों को दूर करता है, जिसे लोग निरोग और सुखी रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार तुलसी का पौधा बुध के कारण सुख देता है, क्योंकि बुध ग्रह हरे रंग का प्रतीक होता है और पेड़ पौधे हरियाली को दर्शाते हैं। यह एक ऐसा ग्रह होता है जो दूसरे ग्रहों के अच्छे और बुरे प्रभाव जातक तक पहुंचाते हैं। अगर कोई ग्रह शुभ फल देता है तो उसके शुभ प्रभाव से तुलसी का पौधा सूखता नहीं है, वो आराम से बढ़ता रहता है। बुध के प्रभाव से ही तुलसी के पौधे में फूल लगने लगते हैं। तुलसी के पौधे का होना किसी डॉक्टर के होने से कम नहीं है। कई तरह की बीमारियों में काम आता है यह तुलसी का पौधा, जिसमें सर्दी, जुकाम और खांसी आम समस्या है। साथ ही यह पौधा वास्तु के दोष को भी दूर करता है। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अवश्य पसंद आएगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताएं कि आने वाले वीडियो में आप किस तरह की जानकारी लेना चाहते हैं तुलसी के लिए।